ऐसा तरीका है जिससे आप नए ब्लॉग से पहले महीने में ही डॉलर छापना शुरू कर सकते हो। तो भाई ये एक सीक्रेट मेथड कह लो या सीक्रेट रेसिपी या सीक्रेट तरीका जो कि प्रो ब्लॉगर्स हमेशा यूज करते हैं। आप अगर आपका ब्लॉग एक बार डिस्कवर में चला गया तो भाई आपके पास Traffic की कमी नहीं होने वाली। इतना Traffic आएगा कि आप उसको झेल भी नहीं पाओगे डिस्कवर से, आपकी होस्टिंग भी क्रैश हो सकती है। Hello guys, welcome back to an another amazing video. तो भाई आपने अपना नया ब्लॉग तो बना लिया, लेकिन भाई उस नए ब्लॉग पर Traffic कैसे लेके आओगे? उस ब्लॉग को अगर आपको डिस्कवर में लेके जाना है तो कैसे आप डिस्कवर में लेके जाओगे? तो भाई आज की वीडियो में इसी के ऊपर मैं बात करने वाला हूं। नया ब्लॉग बना लिया है तो कैसे आप उसकी रैंकिंग ला सकते हो, कैसे नए ब्लॉग को पहले ही महीने में आप डिस्कवर में लेके जा सकते हो। अब भाई आपको यूट्यूब पे ना बिगिनर लेवल की बहुत सारी वीडियो मिलेंगी, बट आपका भाई आपको एडवांस लेवल भी शेयर करता है। तो यहाँ पर हम रैंकिंग और ब्लॉग को डिस्कवर ले जाने के लिए एक जो एडवांस स्ट्रेटेजी है, सीक्रेट स्ट्रेटेजी है, उसके ऊपर बात करेंगे। बहुत सारे प्रो ब्लॉगर्स या जिस भी प्रो ब्लॉगर को आप फॉलो करते हो ब्लॉगिंग कम्युनिटी में, वो हमेशा इस स्ट्रेटेजी को यूज करके अपने नए ब्लॉग की रैंकिंग तो बढ़ाता ही बढ़ाता है। प्लस अगर वो डिस्कवर पे काम करना चाहे तो डिस्कवर पे जाने के लिए ये एक बहुत तगड़ा मेथड है, बहुत तगड़ी सीक्रेट स्ट्रेटेजी है। तो इसके बारे में बात करेंगे। आपने बड़े-बड़े जिन भी ब्लॉगर्स को आप फॉलो करते हो उनके ब्लॉग पे आपने ये चीज देखी होगी, बट कभी नोटिस नहीं किया। अगर नोटिस भी किया होगा तो आपने उसको इंप्लीमेंट नहीं करा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम डिटेल में इसको एक्सप्लेन करने वाले हैं और स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे भी कि कैसे आप इस मेथड का यूज करके नए ब्लॉग पर Traffic लेके आ सकते हो डे वन से, और कैसे अपने ब्लॉग को डिस्कवर में लेके जा सकते हो। तो बिना किसी देरी के चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर एंड देखते हैं स्ट्रेटेजी को एंड जानते हैं क्या है ये सीक्रेट स्ट्रेटेजी जो हर प्रो ब्लॉगर यूज करता है। तो चलते हैं मेरे भाई कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो भाई आ गया हूं मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा ना शॉर्ट में बता दूं कि जिस भी प्रो ब्लॉगर्स को आप फॉलो कर रहे हो और जब वो नया ब्लॉग बनाते हैं तो आपने देखा होगा नए ब्लॉग को ही वो डिस्कवर में लेके चले जाते हैं, नया ब्लॉग ही उनका रैंक करने लग जाता है। तो वो बेसिकली स्ट्रेटेजी क्या होती है, अगर मैं आपको छोटा सा ब्रीफ में अगर आपको एक आइडिया दूं तो वो बेसिकली क्या करते हैं, या तो वो कोई एक्सपायर डोमेन परचेज कर लेते हैं या फिर वो एग्जैक्ट मैच डोमेन परचेज कर लेते हैं, फिर उसे अच्छे से स्कीमा ऑप्टिमाइज करके कीवर्ड गैप की टेक्निक लगा के Ahref की मदद से, SemRush की मदद से उस पर अच्छे से लो कंपटीशन कीवर्ड को टारगेट करके उस ब्लॉग पर वो कंटेंट पब्लिश करते हैं। एंड उस कंटेंट को पब्लिश करने के बाद वो उस ब्लॉग पर एक initial boost, initial traffic, direct traffic भेज देते हैं। एंड उससे होता क्या है, वो नए ब्लॉग को बूस्ट मिल जाता है, नए ब्लॉग के नीचे रॉकेट लग जाता है एंड वो नया ब्लॉग यहाँ पर बूस्ट कर जाता है, रैंक कर जाता है और मोस्ट प्रोबेबली वो डिस्कवर में भी आ जाता है। अब भाई ये डायरेक्ट Traffic वो कैसे भेजते हैं, इनिशियल Traffic कैसे भेजते हैं, उसके लिए वो वेब पुश नोटिफिकेशन यूज करते हैं। आप लारा पुश का यूज कर सकते हो। अब लारा पुश क्या बीमारी है, लारा पुश से आप कैसे नोटिफिकेशन भेज सकते हो, इसमें कैसे अनलिमिटेड डोमेन आप ऐड करके अनलिमिटेड सब्सक्राइबर, मतलब क्या एग्जैक्टली ये है और कैसे इसका बेनिफिट उठा सकते हो, उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। अब कहीं ना कहीं आपको लग रहा होगा अरे भाई आपने ये क्या बोल दिया, कुछ ऐसे जल्दी जल्दी बोल दिया, समझ में नहीं आया। बट टेंशन मत लो, जो भी आपको पूरा अभी शॉर्ट में कॉन्सेप्ट बताया ना, इस एक चीज को मैं पूरा डिटेल में अभी एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो एक एक चीज डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, कैसे expire domain, exact match domain की स्ट्रेटेजी लगा के वो करते हैं, और सब कुछ आपको अच्छे से क्लियर करूंगा ताकि आपको एक एक चीज समझ में आ जाए और उन प्रो ब्लॉगर्स की स्ट्रेटेजी को आप भी यूज करके अपने नए ब्लॉग पर डे वन से Traffic लेके आ सको और अपने नए ब्लॉग को गूगल डिस्कवर में लेके जा सको। अब चलते हैं प्रैक्टिकल की तरफ, अब आते हैं डिटेल में इस स्ट्रेटेजी को जानते हैं। तो गाइस जैसा कि मैंने बताया, जो प्रो ब्लॉगर्स होते हैं वो दो तरीके से काम करते हैं। अगर उनको नए ब्लॉग पर जल्दी से जल्दी अट्रैक्शन चाहिए, या तो वो एक्सपायर्ड डोमेन परचेज करते हैं, उसके ऊपर काम करते हैं ताकि वो जल्दी से जल्दी रिजल्ट देने लग जाए, या, या फिर एग्जैक्ट मैच डोमेन नेम के ऊपर काम करते हैं। अब रही बात एक्सपायर्ड डोमेन कैसे लेना है, एक्सपायर्ड डोमेन की केस स्टडी, एक्सपायर्ड डोमेन कैसे काम करता है, उसके क्या बेनिफिट हैं, तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। अगर आप यूट्यूब पे जाओगे, यहाँ पर सर्च करोगे expire domain space blogging Q and A, यहाँ पर मैंने दो वीडियो डाल रखी है। एक में जिसमें मैंने बताया कि एक्सपायर्ड डोमेन बेसिकली होते क्या है, उनके क्या फायदे हैं, उनसे आप कैसे क्विक रैंकिंग, क्विक Traffic और हाई अर्निंग ले सकते हो। दूसरी वीडियो आपको यहां पर मिलेगी जो कि एक केस स्टडी है, जिसमें एक लाइव एक्सपायर्ड डोमेन का मैंने डेमो लेके यहां पर सारी चीजें बताई गई हैं कि कैसे उस एक्सपायर्ड डोमेन से बहुत ज्यादा रेवेन्यू, बहुत ज्यादा Traffic जनरेट करा गया है। तो ये तो हो गया भाई हमारा एक्सपायर्ड डोमेन वाला। अब बात करते हैं भाई यहां पर हमारा एग्जैक्ट मैच डोमेन की, ठीक है। एग्जैक्ट मैच डोमेन मेन हम लेके चलते हैं कि फॉर एग्जाम्पल मान के चलो आपने एक्सपायर डोमेन पे आपने काम करना है या फिर आप एग्जैक्ट मैच पे काम करते हो, तो एग्जैक्ट मैच बेसिकली डोमेन होता क्या है, जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, आपने रिसर्च करके कोई ऐसा डोमेन नेम ले लिया, कोई ऐसा डोमेन नेम ले लिया जो कि एग्जैक्ट उस कीवर्ड को, एग्जैक्ट कोई कीवर्ड को गूगल पे सर्च किया जाता है एंड उस कीवर्ड के ऊपर, उस मल्टीपल कीवर्ड को आपने टारगेट करके वो सेम डोमेन ले लिया। अब थोड़ा सा आपको समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल गूगल पे गए और मान के चलो यहाँ पर लोग सर्च करते हैं what is ब्लॉगिंग, ठीक है। अब व्हाट इज ब्लॉगिंग, इसके ऊपर आपने व्हाट इज ब्लॉगिंग, ये एक कीवर्ड है, किसी ने सर्च करा। अब देखो इसके ऊपर कितना ज्यादा महीने का तैंतीस हजार से भी ज्यादा का सर्च वॉल्यूम है और सीपीसी भी काफी अच्छा खासा है। अब एग्जैक्ट मैच क्या होता है कि आपने ऐसे ही एक कीवर्ड पकड़ लिया जिसका सर्च वॉल्यूम बहुत ज्यादा है और उसका कॉम्पिटिशन कम है। अब फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पर इसका ही हम एक एग्जांपल लेके चलते हैं, व्हाट इज ब्लॉगिंग, तैंतीस हजार सर्च है। अब मान लो कोई बंदा है जिसको, जिसने शुरू में इस चीज को पहचाना, उसने इसी डोमेन को बुक कर दिया what is blogging dot com, यानी कि ये एक एग्जैक्ट मैच डोमेन हो गया, ठीक है। What is blogging dot com, ये देखो ऑलरेडी किसी ने बुक भी कर रखा है, what is blogging dot com. अब इसका बेनिफिट क्या होता है एग्जैक्ट मैच डोमेन का, यहाँ पर बेनिफिट ये होता है कि यहाँ पर बहुत ज्यादा जो ऑलरेडी महीने का Traffic है वो तो आपको आता ही है, प्लस जो आपका ब्लॉग रैंक करेगा उस पर भी Traffic आएगा। अब ये देखो भाई व्हाट इज ब्लॉगिंग है, अगर कोई भी यहाँ पे सर्च करता है व्हाट इज ब्लॉगिंग तो यहाँ पर ये जो वेबसाइट है इसके रैंक होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अगर इस वेबसाइट का आप Traffic देखोगे तो इस वेबसाइट पर काफी ज्यादा Traffic मिलेगा। अब मान के चलो ना कि इतना Traffic तो इसके ऊपर ऑलरेडी जाएगा ही जाएगा जो कि ऑलरेडी सर्च कर रहे हैं। ऐसी कोई भी टर्म लगा लो, जैसे फॉर एग्जांपल आपने सर्च करा हिंदी ब्लॉगर। अब अगर आप हिंदी ब्लॉगर सर्च करते हो तो यहाँ पर देखो हिंदी ब्लॉगर के ऊपर इतना सर्च वॉल्यूम है। अब इसके ऊपर किसी ने यहाँ पर सेम कीवर्ड को टारगेट करके, या ये तो सिर्फ दो वर्ड का है, फॉर एग्जाम्पल कुछ भी आप ले लो, टॉप हिंदी ब्लॉगर अर्निंग, इसी कीवर्ड को पकड़ के या व्हाट इज ब्लॉगिंग पकड़ के, आप मेरा मतलब समझ रहे हो। एग्जैक्ट मैच डोमेन का मतलब ये है जो कीवर्ड पूरा का पूरे कीवर्ड को ही आपने डोमेन बता दिया, उसका बेनिफिट क्या होगा, आपको जितना उस कीवर्ड के ऊपर सर्च वॉल्यूम है वो Traffic भर भर के आएगा। उसके बाद आप उस कीवर्ड पर जल्दी से जल्दी रैंक हो जाओगे, क्योंकि उस कीवर्ड को लोग ऑलरेडी सर्च कर रहे हैं, उस कीवर्ड का जो नेम है, उस कीवर्ड के जो यहाँ पर वर्ड्स हैं वो ऑलरेडी आपके डोमेन में है, तो आपके चांसेस ज्यादा है कि आप जल्दी उस पर रैंक कर जाओगे, ज्यादा आपको बैकलिंक्स नहीं बनाने पड़ेंगे। तो एग्जैक्ट मैच डोमेन के ये फायदे होते हैं कि आप वहां पर जल्दी से क्विक रैंकिंग लग जाते हो। या तो आप एक्सपायर डोमेन से यूज कर लो या फिर एग्जैक्ट मैच डोमेन यूज कर लो, दोनों का बेनिफिट ये है कि वहां पर ऑलरेडी आपके पास कुछ ऑडियंस होती है जो कि आपको अट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है, वो ऑलरेडी आपको सिर्फ थोड़ा सा काम करके उस ब्लॉग को इंडेक्स कराना है एंड उस डोमेन पर आपका वो ब्लॉग रैंक कर जाएगा इजीली। इसके बाद क्या करते हैं जो हमारे प्रो ब्लॉगर्स हैं, उन्होंने या तो एक एक्सपायर डोमेन ले लिया या फिर उन्होंने एक एग्जैक्ट मैच डोमेन ले लिया। अब फॉर एग्जाम्पल उन्होंने एक, हम मान के चलते हैं एग्जैक्ट मैच डोमेन को ही लेके चल रहे हैं, एग्जैक्ट मैच डोमेन नेम उन्होंने ले लिया। अब उसके बाद वो क्या करेंगे, वो उस डोमेन पर जो उन्होंने डोमेन लिया है उस डोमेन पर वो यहां पर इनिशियल Traffic भेजेंगे।
इनिशियल Traffic भेजेंगे और वो भी भेजेंगे डायरेक्ट Traffic. अब डायरेक्ट Traffic कैसे भेजेंगे, उसके लिए वो यहां पर यूज करेंगे अपने social media handles, social media handles या फिर उनके पास ऑलरेडी कहीं पर ऑडियंस है। तो फॉर एग्जांपल उनके जितने भी सोशल मीडिया हैं, अब भाई प्रो ब्लॉगर्स हैं तो उनके पास सोशल मीडिया पर फॉलोवर्स तो होंगे ही होंगे, ठीक है, आप सबको पता है वहां पर फॉलोवर्स होंगे। तो वो उस सोशल मीडिया की फॉलोवर्स पर उनके पास टेलीग्राम में मेंबर्स होंगे, उसके बाद उनके पास फेसबुक पे होंगे, इंस्टाग्राम पर होंगे, तो उन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से उस नए ब्लॉग पर वो Traffic भेजेंगे, ठीक है। उस Traffic को भेजने के बाद उस Traffic को वो कैप्चर करेंगे लारापुश की मदद से। अब लारापुश एग्जैक्टली कैसे कैप्चर करता है, वो एग्जैक्टली है क्या, उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। अब देखो larapush kya hai, जैसे वेब पुश नोटिफिकेशन होते हैं ना, larapush भी एक वेब पुश नोटिफिकेशन है जिसमें अगर आपके पास ऑडियंस कैप्चर हो रखी है तो उस ऑडियंस को आप मल्टीपल टाइम जब भी, भी आप नया ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करते हो या फिर आप कोई पुराना ब्लॉग पोस्ट को यहाँ पर प्रमोट करते हो तो पुश नोटिफिकेशन के थ्रू, जैसे यहाँ पर देखो आपने देखा होगा आपके फोन में काफी सारे नोटिफिकेशन आते हैं, तो वहां पर पुश नोटिफिकेशन का ही कमाल होता है और वहां पर उन पुश नोटिफिकेशन की मदद से अपने ब्लॉग पर Traffic लेके आ सकते हो। अब larapush बहुत ही कमाल का टूल है। यहां पर अगर आप देखोगे इसमें मेन बात क्या है, यहां पर इसमें सेगमेंटेशन भी है। अब larapush में एक बहुत ही कमाल की चीज जो मुझे लगती है, इसका सेगमेंटेशन मतलब जियोग्राफिकली या फिर जिस भी ग्रुप के हिसाब से, कैटेगरी के हिसाब से भी आप टारगेट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने एक एग्जैक्ट मैच डोमेन बनाया है, फॉर एग्जाम्पल आपको मान लो यहां पर आपने फूड कैटेगरी के रिलेटेड अपना एक ब्लॉग बनाया है, नया एग्जैक्ट मैच डोमेन। अब larapush पे आपने ऑडियंस कैप्चर कर रखी है, अब आपके पास अलग-अलग कैटेगरी की larapush पे ऑडियंस कैप्चर है, लेकिन उसमें सेगमेंटेशन एक ऑफर आता है, उसमें सेगमेंटेशन एक ऑप्शन आता है जिसमें से आप सिर्फ फूड कैटेगरी की ऑडियंस को निकाल के सिर्फ उस फूड कैटेगरी की ऑडियंस को अपना ये नए डोमेन का यहाँ पर लिंक शेयर कर सकते हो एंड वहां पर टारगेटेड ऑडियंस होगी। सेगमेंटेशन की मदद से आप उस टारगेटेड ऑडियंस को उसके टारगेटेड निश में भेज के बहुत ज्यादा बेनिफिट उठा सकते हो larapush की मदद से, ठीक है, ठीक है। अब अगर मान के चलो फॉर एग्जाम्पल हमने जो अपना नया ब्लॉग बनाया है एग्जैक्ट मैच डोमेन का, अब ये ब्लॉग हमने बनाया है, ठीक है। अब इसके ऊपर हमारी एक पोस्ट हमने डाली और वो पोस्ट भाई हमारी रैंक हो गई। अब प्रो ब्लॉगर्स यही करते हैं, आपने मल्टीपल ब्लॉग्स पे भी देखा होगा, वहां पर आपको ऑप्शन आता है ना जब भी आप कोई ब्लॉग विजिट करते हो, जैसे अगर मैं अभी आपको एक करके दिखाऊं, जैसे मैं देखता हूं शाउट मी लाउड पे जरूर होगा ये, हर्ष अग्रवाल बहुत बड़े ब्लॉगर से आपको पता ही होगा। अब जैसी ये वेबसाइट लोड हुई, इस पर I think अभी लोड नहीं हो रहा, मैंने उसको अलाउ कर दिया था। तो जब भी, भी आप कोई वेबसाइट विजिट करते हो यहाँ पर आपको अलाउ और ब्लॉक का एक ऑप्शन आता है, वो एग्जैक्टली पुश नोटिफिकेशन ही होता है। वो एग्जैक्टली करते हैं क्या है, अपनी ऑडियंस को कैप्चर करते हैं। अब मान के चलो आपका नया ब्लॉग है, उसकी एक ब्लॉग आपकी रैंक हो रही है, अब वो ब्लॉग आपका नंबर वन पे रैंक हो रहा है गूगल के ऊपर। अब इसके ऊपर आपने क्या कर रखा है, इसके ऊपर आपने यहां पर larapush लगा रखा है।
लारा पुश से आप ऑडियंस कैप्चर कर रहे हो। अब भाई ये नंबर वन पर रैंक कर रहा है तो इस पर भर भर के Traffic आएगा। अब उस Traffic में से आपने लारा पुश लगा रखा है तो कोई भी नया यूजर आएगा उसको लारा पुश नोटिफिकेशन देगा कि भाई आप हमारे ऑडियंस बन जाओ, आप हमारी जब भी, भी नई ब्लॉग पोस्ट आएगी उसका हम नोटिफिकेशन भेजेंगे इस कैटेगरी के रिलेटेड। तो अगर वो येस कर देते हैं तो वो आपके लारा पुश में कैप्चर हो जाते हैं। अब नए ब्लॉगर्स एक सबसे बड़ी गलती यही करते हैं कि उनकी वेबसाइट पर जितने भी विजिटर्स आते हैं ना, वो उनको ऐसे ही छोड़ देते हैं, वो उनको कैप्चर नहीं करते। भाई देखो, विजिटर को ऑडियंस बनाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अपने ब्लॉग के विजिटर्स को कैप्चर कर लिया लारा पुश की मदद से, पुश नोटिफिकेशन की मदद से, तो आप उस विजिटर का फायदा बहुत ज्यादा उठा सकते हो। जब भी भी आप कोई नई ब्लॉग पोस्ट डालोगे या फिर आपकी कोई ओल्ड ब्लॉग पोस्ट है, उनको जब भी भी आपको प्रमोट करना हो, जो आपके विजिटर्स थे उन विजिटर्स को आपने लारा पुश में कैप्चर करा है, उन विजिटर्स को आप दोबारा नोटिफिकेशन भेज के नई पोस्ट पे इंस्टेंटली जैसे ही आपने पोस्ट पब्लिश करी लारा पुश आपके लिए नोटिफिकेशन भेज देगा, या कोई पुरानी पोस्ट प्रमोट करनी है तो अगेन उसके लिए नोटिफिकेशन भेज के आप उसका फायदा उठा सकते हो। जो आपने ऑडियंस इकट्ठी करी है, आपको बार-बार रैंक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके पास ऑलरेडी आपकी जो एक ब्लॉग पोस्ट रैंक हो रही थी, उस एक ब्लॉग पोस्ट से आपने अपनी ऑडियंस बना ली है एंड उस ऑडियंस को आप अब लाइफ टाइम के लिए यूज कर सकते हो लारा पुश वेब नोटिफिकेशन की मदद से। जब भी, भी नई ब्लॉग पोस्ट हो, पुरानी ब्लॉग पोस्ट हो, उसको प्रमोट करना हो, वहां से अपना एक नोटिफिकेशन भेजो। चाहे आपके हजार यहां पर ऑडियंस है, हजार में से आप कम से कम 20% 30% मान के चलो, 200-300 बंदे तो एक ही बारी में आपकी वेबसाइट पर आएंगे। सोचो आपका रियल टाइम कितना बढ़ेगा। और अल्टीमेटली ये आपकी रैंकिंग में भी मदद करता है। जब आपके ब्लॉग नया है, आपके ब्लॉग पर पोस्ट डली हुई है, वो ऑर्गेनिकली रैंक नहीं हो रहा और आपके ब्लॉग पर यहां पर सीधा डायरेक्ट Traffic आ रहा है नए ब्लॉग पर, तो गूगल को सिग्नल जाता है कि भाई ये नया ब्लॉग है, इसका कंटेंट बहुत अच्छा खासा है, नए नए लोग इसकी वेबसाइट पर विजिट कर रहे हैं, तो गूगल के पास सिग्नल जाता है एंड गूगल आपके उस ब्लॉग की रैंकिंग को भी बढ़ा देता है। आपने देखा होगा ना, जैसे आपने कई बार देखा होगा आपके जो ब्लॉगर जिनको आप फॉलो करते हो वो आपको दिखाते हैं कि भाई ये नया ब्लॉग है, 24 आवर्स में रैंक हो गया, एक दिन के अंदर रैंक हो गया। वो कैसे होता है? वो इसी वजह से होता है क्योंकि वो अपने ऑडियंस जो उन्होंने कैप्चर करी हुई है वेब पुश में या फिर सोशल मीडिया पे, वहां से वो डायरेक्ट Traffic भेज के वहां पर अपने ब्लॉग को इनिशियल बूस्ट दे देते हैं। तो भाई ये एक सीक्रेट मेथड कह लो या सीक्रेट रेसिपी या सीक्रेट तरीका जो कि प्रो ब्लॉगर्स हमेशा यूज करते हैं, आपकी आंखों के सामने रहता है, आपने कभी नोटिस नहीं करा होगा, आपने कभी उस चीज को यहां पर इतना ध्यान से देखा नहीं होगा, देखा होगा तो इंप्लीमेंट नहीं करा होगा। अब ये तो हो गई भाई अपने ब्लॉग की रैंकिंग बढ़ाने का, अपने ब्लॉग पर डे वन से Traffic लाने की बात।
अब जो दूसरी एक और चीज जो कि है गूगल डिस्कवर। अब गूगल डिस्कवर एक ऐसा तरीका है जिससे आप नए ब्लॉग से पहले महीने में ही डॉलर छापना शुरू कर सकते हो, अगर आपके पास एडसेंस का अप्रूवल है तो। गूगल डिस्कवर आपको पता है, अगर आपका ब्लॉग एक बार डिस्कवर में चला गया तो भाई आपके पास Traffic की कमी नहीं होने वाली। इतना Traffic आएगा कि आप उसको झेल भी नहीं पाओगे डिस्कवर से, आपकी होस्टिंग भी क्रैश हो सकती है। तो Google Discover one of the best way है जल्दी से जल्दी ब्लॉग से अर्निंग करने का, जल्दी से जल्दी डॉलर छापने का। तो नए ब्लॉगर्स इस तरीके को भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि हर प्रो ब्लॉगर करता है। आपने देखा होगा प्रो ब्लॉगर की नई नई वेबसाइट ही पहले दिन में या फिर चौथे पांचवें दिन में ही उस पर इतना तगड़ा Traffic आ जाता है कि वो डिस्कवर में चला जाता है। एंड डिस्कवर में एक बार आपका ब्लॉग चला गया तो फिर आपको एडसेंस अकाउंट देखने की जरूरत नहीं है, आपके पास पैसों की बारिश होने वाली है। लेकिन भाई डिस्कवर में ब्लॉग जाएगा कैसे, ये तो कोई बताओ, ये क्या तरीका है, कैसे प्रो ब्लॉगर अपने ब्लॉग को डिस्कवर में लेके जाते हैं। तो उसके बारे में अब हम बात करते हैं जो कि हर प्रो ब्लॉगर इस स्ट्रेटेजी को, सीक्रेट स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करता है। डिस्कवर में नए ब्लॉग को वो कैसे लेके जाते हैं। भाई देखो, डिस्कवर में जाने के लिए कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होते हैं जो आपको फॉलो करनी पड़ती है, जैसे आपकी वेबसाइट का डिज़ाइन, ऑथर प्रोफाइल, वो सारी चीज़ें। तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे डिस्कवर में कैसे जाएं, BLOGGING QnA डालोगे, तो मैंने कुछ महीने पहले इसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी। ये देखो, गूगल डिस्कवर इनेबल करो, चार महीने पहले, जिसमें मैंने बताया था। लेकिन वो सारी स्ट्रेटेजी के अलावा एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपका फेवरेट प्रो ब्लॉगर हमेशा यूज़ करता है डिस्कवर में भाई जाने के लिए। अगर आपका ब्लॉग नया है और आपको डिस्कवर में जाना है तो इनिशियल Traffic, डायरेक्ट Traffic बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने सब कुछ कर लिया है, ब्लॉग अच्छे से एलिजिबल है, लेकिन फिर भी डिस्कवर में नहीं आ रहा, उसका one of the main reason यही है कि आपके ब्लॉग को वो initial push, initial direct traffic नहीं मिल रहा है। अब आपने ब्लॉग पर जैसे कि डिस्कवर के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि जैसे कि आपके ब्लॉग का स्ट्रक्चर बहुत ही सिंपल होना चाहिए, ईजी टू नेविगेट होना चाहिए, आपकी इमेज जो आपकी ब्लॉग की फीचर इमेजेस हैं वो बहुत ही क्लियर होनी चाहिए, इजी टू रीड होनी चाहिए और बहुत ही सिंपल तरीके से होनी चाहिए। सिंपल मतलब आ, देखो वैसे तो डिस्कवर में जाने के लिए बोलते हैं कि आपकी ब्लॉग टाइटल क्लिक बेट नहीं होना चाहिए, बट मैं बोल रहा हूँ भाई आप अगर डिस्कवर में आपको जल्दी से जल्दी जाना है ना, तो आपकी टाइटल एंड आपकी फीचर इमेज जो आपके ब्लॉग की इमेज है वो क्लिक बेट वाली होनी चाहिए। अब क्लिक बेट भी दो तरीके का होता है, रॉन्ग क्लिक बेट और right click bait. Wrong click bait मतलब आपने टाइटल में यहाँ पर और अपनी फीचर इमेज में अपने ब्लॉग के टाइटल में और उसकी फीचर इमेज में कुछ और बता रखा है और जब उस ब्लॉग को ओपन करते हैं तो उस ब्लॉग के अंदर वो चीज़ मिलती ही नहीं है। तो भाई ये तो हो गया आपका रॉन्ग क्लिक बेट। आपको राइट क्लिक बेट करना है कि आपने जो टाइटल में बताया है और जो आपकी ब्लॉग की फीचर इमेज में है वो ऑलरेडी आपने उस वीडियो के अंदर, सॉरी उस कीवर्ड के अंदर, उस ब्लॉग के अंदर जो टाइटल में बोला है वही चीज़ें कवर करी हैं। लेकिन क्लिक बेट का मतलब यह है कि आपने टाइटल में सस्पेंस बना दिया, आपने टाइटल में कुछ ऐसा लिख दिया कि लोग उस पर क्लिक करें। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको कोई चलो न्यूज़ वेबसाइट ओपन कर लेते हैं, जैसे जी न्यूज़, चलो इसको ओपन कर लेते हैं, थोड़ा सा आपको आइडिया देता हूँ। हाँ देखो, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर देखो, rupees two thousand currency note exchange date extended by RBI, मतलब 2000 करेंसी नोट चेंज करने की जो डेट थी वो आरबीआई ने एक्सटेंड कर दी है, लेकिन यहां पर उसने ये नहीं बताया कि डेडलाइन क्या है। तो यहां पर लिखा है चेक न्यू डेडलाइन हेयर, ये है राइट क्लिक बेट। मतलब 2000 करेंसी नोट के बारे में बात करी है, उसकी डेडलाइन के बारे में बात करी है, लेकिन डेडलाइन नहीं बताई है। अब जिसको 2000 का करेंसी नोट एक्सचेंज करना है वो इस ब्लॉग को जाके तो ओपन करेगा, वो इस ब्लॉग को जाके जरूर पढ़ेगा। उसके बाद यहाँ पर देखो ऐसे इंटरटेनमेंट में होता है who will be cheering for their husband, यहाँ पर ये आप देख सकते हो, होरोस्कोप टुडे। तो ये सारी मतलब आप समझ रहे हो इस तरीके का आपको टाइटल बनाना है। अब फॉर एग्जांपल मैं कोई और वेबसाइट अगर ओपन कर लूँ जिस पे थोड़ा और ज़्यादा क्लिक बेट मिलता है, जैसे इंडिया टुडे को मैं ओपन कर लेता हूँ। हाँ, तो इसमें अगर आप देखो इंडिया टुडे हिंदी करते हैं, हिंदी वाली जो न्यूज़ वेबसाइट होती है ना उन पे क्लिक बेट बहुत अच्छे से यूज़ हुआ होता है, ठीक है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। आ, हाँ देखो, ये देखो, अब ये देखो, ये जो आ रहा है ना यहाँ पर, ये पुश नोटिफिकेशन है, दिख रहे हो, www.indiatodayhindi wants to send you। अब मैं इसको ब्लॉक कर दूंगा तो मेरे पास नोटिफिकेशन नहीं आएगा, लेकिन मैं अलाउ कर दूंगा तो मैं इनकी सब्सक्राइबर लिस्ट में ऐड हो जाऊंगा, और जब भी, भी ये नए ब्लॉग पोस्ट मेरे को सेंड करेंगे ना, नए ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करेंगे, तो मेरे पास मेरी वेबसाइट में, मेरे ब्राउजर में, मेरे मोबाइल में नोटिफिकेशन आएगा और वहां से मैं इंस्टेंटली जाके कर सकता हूं। तो ये एक बहुत बड़ा तरीका है जो सारी न्यूज़ वेबसाइट डिस्कवर में आती है ना। अब यहाँ पर इनके टाइटल देखो, ये देखो, सांसदों को विधानसभा चुनाव लड़ाने के पीछे भाजपा की क्या मजबूरी थी। अब जिसको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है, बीजेपी में इंटरेस्ट है, वो तो जरूर पड़ेगा कि भाई ऐसी क्या मजबूरी थी, समझ रहे हो। तो ये देखो, तो इस बार नहीं छूटेंगे दिल्ली का दम। अब इसमें क्या मतलब, कुछ समझ में आ रहा है, लेकिन क्लिक बेट है, टाइटल बढ़िया है, थोड़ा सा आपको पता चल रहा है। सड़क के सिकंदर, क्या पता चल रहा है इससे, कुछ पता नहीं चल रहा, बट हाँ इमेज देख के पता चल रहा है कि भाई गाड़ी के बारे में। अब जिसको गाड़ी का इंटरेस्ट होगा वो जाके क्लिक करेगा, ठीक है। मैं Kapil Sharma brand of comedy के साथ सहज नहीं हूं।
देख रहे हो टाइटल आप पढ़ रहे हो क्लिक बेट, ये है genuine click bait, right click bait. तो राइट क्लिक बेट और रॉन्ग क्लिक बेट में फर्क समझो। अगर आप राइट क्लिक बेट करते हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका ब्लॉग डिस्कवर में जाएगा, रॉन्ग क्लिक बेट करोगे तो नहीं जाएगा। अब ये तो थी सारी चीज़ें कि भाई डिस्कवर में जाने के लिए आपके ब्लॉग एलिजिबल होगा तो ये ये चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। लेकिन जो सबसे मेन चीज़ है, जैसा कि मैंने आपको बताया, आपके ब्लॉग पर इनिशियल बूस्ट, इनिशियल Traffic होना चाहिए। अब वो आप कैसे लेके आ सकते हो, वो आप लेके आ सकते हो लारा पुश की मदद से। जैसे कि मैंने अभी आपको इंडिया टुडे न्यूज़ पर बताया, नोटिफिकेशन आया था, वो सेम चीज़ आप लारा पुश की मदद से कर सकते हो। जैसे ही अपना ब्लॉग पब्लिश करोगे और आपके पास सब्सक्राइबर है लारा पुश में, तो आप उनको इंस्टेंटली नोटिफिकेशन भेज सकते हो। और अगेन अगर आपका नया ब्लॉग है, आपकी एक ब्लॉग भी चल गई और अगर आप उस ब्लॉग पर सोशल मीडिया से, अगर आप उस ब्लॉग पर कहीं से भी Traffic भेज रहे हो और आपका एक ब्लॉग भी रैंक कर गया, तो उस एक ब्लॉग रैंक ब्लॉग से आप बहुत ज़्यादा ऑडियंस कैप्चर कर सकते हो। अब फॉर एग्जाम्पल मान के चलो यही था, अब इससे रिलेटेड कोई आर्टिकल पसंद, चलो मैं यही सर्च करता हूँ, ठीक है। इसको मैंने कीवर्ड को उठाया, मैंने सर्च करा। अब इसके ऊपर देखो टॉप में ये वेबसाइट आ रही है, दैनिक भास्कर आ रहा है। अब इसको मैं ओपन करूं, अब इसकी ये पोस्ट वायरल है, ठीक है। इस पोस्ट पर इन्होंने web push notification I think नहीं लगा रखा। अब मान के चलो ये पोस्ट वायरल है, इस पर अभी के टाइम में कितना ज़्यादा Traffic आ रहा होगा, और यहाँ पर अगर पुश नोटिफिकेशन लगा होता, मान के चलो यहाँ पर ये पोस्ट वायरल है और इसमें अभी एक टाइम में हजार बंदे हैं, हजार में से कम से कम मान के चलो सौ बंदे भी हमारे पुश नोटिफिकेशन में कर लेते तो हमारे पास यहाँ पर सौ बंदे तो आ गए। तो Traffic को कैप्चर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक वायरल पोस्ट आपको यहाँ पर हजारों का ऑडियंस, हजारों की ऑडियंस ला के दे सकती है एंड उस ऑडियंस को आप बार बार यूज कर सकते हो अपने ब्लॉग पर, नए ब्लॉग पर Traffic लाने के लिए, एंड उससे आपका ब्लॉग डिस्कवर में भी जा सकता है। तो लेकिन भाई ये जो डायरेक्ट Traffic है, हम नए ब्लॉग पे डायरेक्ट Traffic भेज देते हैं तो उससे डिस्कवर में क्यों आ जाता? उसका देखो मेन रीजन ये है, जब आपका ब्लॉग नया है, ठीक है, गूगल को अभी उसके बारे में पता नहीं है, आप उस नए ब्लॉग पर Traffic भेज रहे हो, ठीक है, वेब पुश नोटिफिकेशन की मदद से, सोशल मीडिया की मदद से, तो उस पर एकदम से बहुत ज़्यादा Traffic आने लग जाता है। तो अगर आप उसके एनालिटिक्स में देखोगे, रियल टाइम में देखोगे, तो एकदम से आपके पास मान के चलो हज़ार बंदों का वेब पुश नोटिफ आपके पास मान के चलो हज़ार बंदों का वेब पुश नोटिफिकेशन है, उस हज़ार में से 200-300 बंदे तो आएंगे। तो एकदम से नए ब्लॉग पर 200-300 बंदे आ गए तो भाई क्या होता है, गूगल के पास इंडिकेशन जाता है कि भाई ये नया ब्लॉग है, इसके ऊपर कंटेंट काफ़ी सही है, एक बारी में इतने ज़्यादा लोग आ रहे हैं, तो गूगल भी आपके उस नए ब्लॉग को पुश कर देता है और वहां पर आपके उस ब्लॉग को वो डिस्कवर में डाल देता है अगर आपका ब्लॉग डिस्कवर के क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है। क्योंकि नया ब्लॉग एकदम से इतना ज़्यादा Traffic मतलब वैल्यूएबल कंटेंट, मतलब ऐसा कंटेंट जो लोगों तक पहुंचना चाहिए, तो ब्लॉग क्या करता है, गूगल क्या करता है, उसको डिस्कवर में डाल देता है एंड डिस्कवर में आ गया फिर तो आपके पास Traffic की कमी नहीं है, फिर आपके पास डॉलर्स की कमी नहीं है। ठीक है, तो ये स्ट्रेटजी हर कोई प्रो ब्लॉगर यूज करता है। अब भाई मैं आपको बार बार बोल तो रहा हूं web push notification, web push notification, Larapush का यूज करो, लेकिन अब थोड़ा सा ना इसके फीचर के बारे में जान लेते हैं कि अगर आप इसको यूज करोगे तो इसके बेनिफिट क्या है। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक करोगे यहां पर आप आ जाओगे। और जो सबसे बढ़िया फीचर्स मेरे को इसमें लगते हैं, एक तो सबसे मेन चीज की इसमें आपको लाइफ टाइम डील मिलती है, मतलब कि बाकी पुश नोटिफिकेशन में आपको हर महीने पे करना पड़ता है, राइट। इसमें आपको एक बार एक अमाउंट पे करना है, उसके बाद you can use this tool for the rest of your life. आपको लाइफ में कभी भी उसके लिए दोबारा पे नहीं करना है। उसके बाद बाकी वेब पुश नोट उसके बाद बाकी वेब पुश नोटिफिकेशन में क्या होता है कि आपको लिमिटेड डोमेन ऐड करने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन इसमें कोई भी लिमिट नहीं है, आप अनलिमिटेड डोमेन ऐड कर सकते हो। कोई भी सब्सक्राइबर की लिमिट नहीं है कि भाई इतने नंबर ऑफ सब्सक्राइबर आपको यूज करने हैं। लिमिटलेस कैंपेन आप जनरेट कर सकते हो। और यहां पर एक चीज जो मैंने यहां पर देखी है, जो बाकी वेब पुश नोटिफिकेशन होते हैं उनमें क्या होता है, आपने नया ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करा, आपने वेब पुश नोटिफिकेशन के थ्रू नोटिफिकेशन भेजा, आपने आज ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करा, आपके पास नंबर ऑफ सब्सक्राइबर ज्यादा है, तो वो अगले दिन, कई कई बार ऐसा होता है चार दिन बाद नए ब्लॉग का नोटिफिकेशन जाता है, तो भाई उसका फायदा क्या है। लेकिन यहां पर वेब पुश नोटिफिकेशन क्या है, आपको फास्टेस्ट पुश डिलीवरी देता है, फास्टेस्ट आपको नोटिफिकेशन भेजता है। उसके बाद सेगमेंटेशन, जो मेरे को एक बहुत बढ़िया चीज लगी है कि आप अपनी ऑडियंस के हिसाब से, आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से, आप अपनी सिटी के हिसाब से, कंट्री के हिसाब से जो भी आपके पास ऑडियंस है उसको यहां पर फिल्टर आउट कर सकते हो एंड उस पर्टिकुलर ऑडियंस को आप पर्टिकुलर पोस्ट का नोटिफिकेशन भेज सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मान के चलो आपके पास यहां पर 3000 वेब पुश नोटिफिकेशन की ऑडियंस है। अब इसमें आपने जो नया ब्लॉग पोस्ट लिखा है उसके ऊपर आपने यहां पर मान के चलो कार्स के ऊपर एक ब्लॉग पोस्ट लिखी है, ठीक है। अब भाई 3000 में से 3000 बंदे तो यहां पर कार वाले नहीं होंगे ना, तो इसमें एक ऑप्शन आता है सेगमेंटेशन का। इसमें देखो मैं लारा पुश में यहां पर लॉगिन हो गया हूं, इसमें आपके पास एक ऑप्शन आता है यहां पर सेगमेंटेशन का। तो आप उस पर्टिकुलर कैटेगरी को, मान लो मैंने 3000 मेरे पास लोग हैं, अब इसमें से सिर्फ यहां पर 500 बंदे ही हैं जिनको कार में इंटरेस्ट है, तो मैं बाकी के 2500 बंदों को इस पोस्ट का नोटिफिकेशन भेज के क्या करूंगा, वो टारगेटेड ऑडियंस ही नहीं है। तो मैं क्या करूंगा, सेगमेंटेशन लगा के यहां से देखो सेगमेंटेशन क्रिएट करके क्रिएट न्यू सेगमेंट पे क्लिक करके मैं यहां से क्या करूंगा, जो कार की इंटरेस्ट वाले 500 लोग हैं सिर्फ उन 500 लोग को इस नई ब्लॉग पोस्ट का यहां पर नोटिफिकेशन भेजूंगा। तो एक बहुत ही कमाल का फीचर है कि आप कैटेगरी वाइज फिल्टर आउट करके अपनी ऑडियंस को यहां पर नोटिफिकेशन भेज सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो ये पूरी स्ट्रेटेजी है, सीक्रेट मेथड है, जो कि नए ब्लॉगर्स अपने नए ब्लॉग की रैंकिंग तो बढ़ाते ही बढ़ाते, प्लस उसको यहाँ पर वो डिस्कवर में भी लेके जाते हैं, वहां से यहाँ पर हजारों डॉलर्स भी छापते हैं। और उसके लिए आप जाके चेकआउट करोगे, Larapush is right now one of the best web push notification service in the market, जिसमें अमेजिंग फीचर्स आपको मिलते हैं। बहुत ही easy to use, easy to navigate user interface है, तो कोई भी नया बंदा इजीली आसानी से इसको सीख सकता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जाके आप जरूर से ट्राई कर सकते हो। ये थी पूरी वीडियो, I hope video पसंद आई होगी। अब भाई वीडियो इतनी डिटेल में ना अब भाई वीडियो इतनी डिटेल में बनाई है तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। वीडियो पर जितने व्यूज हैं उतने लाइक्स चाहिए और जितने लाइक्स हैं उतने कमेंट्स चाहिए। तो जाके अभी वीडियो को सबसे पहले लाइक करो, उसके बाद कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करो वीडियो कैसी लगी, स्ट्रेटेजी कैसी लगी। अगर बढ़िया लगी है तो कमेंट बॉक्स में बताओ, और भी आपके लिए ऐसी नई नई स्ट्रेटेजी लेके आता रहूंगा। I hope video पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun. और गाइज अगर अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा तो बहुत सारी इनसाइडर चीजें आप मिस कर रहे हो। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दे रखा है, आप यहां पर देख सकते हो हमारी इंस्टाग्राम की प्रोफाइल। जो भी नई वीडियो आती है, लेटेस्ट वीडियो आती है, मेरी ब्लॉगिंग अर्निंग जो भी है, या फिर मेरी वेबसाइट का एनालिटिक्स का प्रूफ, या फिर जो भी यहाँ पर सर्च कंसोल का Traffic, सारी चीजें, एडसेंस अर्निंग मैं यहाँ पर इंस्टाग्राम पर टाइम टू टाइम शेयर करता रहता हूं। तो डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके हमें फॉलो जरूर कर लेना सारी लेटेस्ट अपडेट के लिए।